तो आज गणपति बप्पा के भोग के लिए बनेंगे sooji ke modak, वो भी बिना चाशनी वाले और कम घी में बनने वाले, बहुत ही लाजवाब से। तो इसके लिए हमें क्या करना है, यहाँ पे घी ले लेना है, लगभग दो चम्मच जितना आपको यहाँ पे घी का इस्तेमाल करना है। जब घी आपका मेल्ट हो जाए तो फिर इसमें हम ऐड करेंगे sooji. फाइनली एक बारीक वाली sooji होती है, उसी sooji का यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे। सो एक कप जितनी यहाँ पे आपको इसमें sooji ले लेना है। फिर हमें sooji को अच्छी तरह से भून लेना है, बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पर, जब तक इसका हल्का सा कलर चेंज ना हो जाए और आपको अच्छी सी इसकी महक आने ना लग जाए। यहाँ पे sooji को भूनने की जो प्रोसेस है वही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिससे कि आपके modak में किसी भी तरह का कच्चापन बिल्कुल भी नहीं रहेगा। फिर इसके बाद इसमें डलने वाले इंग्रेडिएंट, जैसे कि हमें लगना है ड्राई वाला कोकोनट। सो ये देखिए मार्केट में मिलने वाला जो नारियल का बुरादा है वो यहाँ पे मैंने ले लिया है, जिसे कि हम लोग बाद में डालेंगे। जब देखिए यहाँ पे मुझे लगे कि हाँ भाई sooji भून चुकी है, अच्छी सी इसकी महक आने लग गई है, फिर मैं इसमें ऐड कर दूंगी कुछ ड्राई फ्रूट्स, जो भी आप पसंद करते हैं उस हिसाब से थोड़े इसमें ड्राई फ्रूट को ऐड कर देना है। हल्का से इन्हें भी भून लेना है, चाहे तो आप पहले घी में भी इसे भून कर ऐड कर सकते हैं। फिर इसके बाद इसमें डाल देना है हमें नारियल का बुरादा और इसे भी अच्छी तरह से चला लेना है। ये मैंने लिया है लगभग तीन चौथाई कप जितना, आप चाहें तो इक्वल भी ले सकते हैं, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से चला लेने के बाद फिर मैंने इसमें शुगर पाउडर ऐड की है, जो कि गलती से मैं यहाँ पे दिखाना भूल गई हूँ, लेकिन आप इसमें एक कप जितनी शुगर पाउडर को ऐड कीजिए, यानी कि पिसी हुई शक्कर। फिर बात है इसे थोड़ा सा मॉइस्चर देने की, तो घर की जो हमारी ताज़ी मलाई होती है ना, उसी का यहाँ पे इस्तेमाल करना है। तो पहले तो मैंने इसमें यहाँ पे लगभग आधा कप जितनी मलाई इसमें इस्तेमाल की है। इसे मिक्स कर लेंगे इस तरह से, ताकि कोई भी किसी तरह की गुठलियाँ यहाँ पर ना पड़े। हाँ, यहाँ पे ना गैस की फ्लेम को आपको बिल्कुल लो टू मीडियम कर देना है और जब मिक्सचर आपका थोड़ा ड्राई होने लगे तो गैस की फ्लेम को बंद कर दें और इसे ढक कर रख देना है लगभग पाँच मिनट के लिए। देखिए जब मैंने इसे कवर करके यूँ छोड़ दिया था तो फिर इसमें इस तरह का मॉइस्चर और हल्की सी ड्राइनेस आ चुकी है। अब ये जो है modak के लिए जो मेरा सारन है, जो ये मिक्सचर है, ये तो बनके तैयार हो चुका है। पहले क्या कीजिए, आप इसे एक बाउल में निकाल लीजिए, ताकि इसमें यदि कोई पानी या फिर दूध ऐड करने की हमें ज़रूरत पड़ती है तो वो अंदाज़ा आपको यहाँ पे आ जाएगा। फिर अब इससे पहले आप चेक कीजिएगा, मॉइस्चर यदि थोड़ा सा इसमें कम लग रहा है, थोड़ी मलाई या फिर दूध आप इसमें ऐड कर दें। अब modak मोल्ड को तैयार कर लेना है अच्छे से घी लगा के। तो हमारा modak अच्छी तरह से शेप पकड़ ले और आसानी से निकल आए, इसलिए हमें यहाँ पे modak मोल्ड में अच्छे से घी लगाना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब देखिए ये रहा मेरा modak का सारन और ये रहा हमारा मोल्ड। सो बस अब बारी है इसे अच्छी तरह से फिलअप कर लेने की। सो मैंने यहाँ पे क्या किया है, थोड़ा सा आप चाहे तो इस पर ड्राई फ्रूट पिस्ता वगैरह भी इस modak में इस तरह से लगा सकते हैं, या फिर मैंने यहाँ पे थोड़ा ग्रीन कलर में टूटी फ्रूटी का इस्तेमाल करते हुए ना modak मोल्ड को इस तरह से भर लिया था। अब देखिए जो सारन है हमारा एकदम सॉफ्ट वाला नहीं है, डो वाला नहीं है। सो यहाँ पे आपको थोड़ी थोड़ी मात्रा में सारन को यूँ इस तरह से भरते हुए आपको प्रेस करते हुए चलना है।
ऐसा नहीं है कि एक बारी में आप भर देंगे और उसके बाद प्रेस करेंगे तो नहीं। एक चम्मच सारण डालने के बाद प्रेस कीजिए, फिर थोड़ा सा सारण ऐड करने के बाद प्रेस कीजिए। इस तरह से ये जो प्रोसेस है आपकी वो बारी बारी से होगी, है ना। सो इससे क्या होगा कि जो बाइंडिंग है modak की वो अच्छी आएगी, आपका modak बिल्कुल भी टूटेगा नहीं, खुलेगा नहीं। तो अच्छी तरह से modak का सारन आपने भर लिया है, ये बात जब श्योर हो जाए तो फिर modak मोल्ड को धीरे से खोलना है और फिर आप देखेंगे कि आपके modak का जो शेप है वो बहुत ही बढ़िया सा निकल कर आएगा। अब मैंने ग्रीन कलर की टूटी फ्रूटी का इसमें इस्तेमाल किया, तो देखिए इस तरह से मैंने पहले इसे रखा था थोड़ा सा घी में लगा के, तो ये ना यहाँ पे चिपक गई थी, तो कोई दिक्कत नहीं आई थी। वो ऑटोमेटिकली जब modak बनकर निकल आया ना तो वो उस पर मुझे चिपकी हुई दिखाई दी थी। सो इस तरह से आप लगाइए, आप चाहे तो यहाँ पे ना पिस्ता भी लगा सकते हैं, वो भी काफ़ी सुंदर सा दिखाई देता है। थोड़ा अपोजिट सा कलर लगाएंगे ना तो modak में जो है बहुत अच्छा सुंदर सा दिखाई देगा। बस फटाफट से जो है आपके सारे modak बनके तैयार हो जाते हैं। बीच में यदि आपको लगे कि भाई ये जो सारा है थोड़ा ड्राई हो चुका है, तो जैसे कि मैंने कहा आप चाहे तो थोड़ा इसमें मलाई का इस्तेमाल या फिर गर्म दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं। सो बस देखना नहीं है, फटाफट से जाइए किचन में, जल्दी से ये modak बनाइए, ट्राई कीजिए। recipe अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ये वीडियो आपने देखा उसके लिए थैंक यू.